एस्टोर नॉट्स तो जाते हैं इस स्पेस में उनके साथ बहुत सारी कठनाईयां होती हैं बहुत सारी चीजे होती हैं आज इसी के बारे में हम डिसकस करने वाले क्योंकि हमें भी बहुत अराम से लगता है कि मज़े करके आ गए वो तो इस स्पेस में और क्या किया होगा जा जाते हैं तब उनके शरीर का fluid बजाए नीचे की तरफ जाने के जो प्रिथूइ पर होता है gravity की वज़े से fluid नीचे की तरफ जाता है लेकिन when zero gravity में होते हैं तब उनका fuud sit sir की तरफ जाता है जिसकी वज़ेसे आखों की पुत्लियों की बैक साइड थोड़ी सी फ्लैट हो जाती है जिसकी वज़े से उनका वीजन थोड़ा सा ब्लरी हो जाता है हाला कि यह 49% एस्टोनोट के साथ ही होता है लेकिन वापिस आने पर ठीक हो जाता है लेकिन कुछ के साथ यह साल भर तक रहता है और उसके बाद यह ठ करना पड़ता है जैसे की रेडियेशन, माइक्रो ग्रैविटी, माइक्रोब्स और इस्ट्रेस, लोनलीनेस और लैक ओफ स्लीप अगर कोई अस्टोनोट जादा देर के लिए डीप स्पेस मिशन में चला जाता है तो उसको ऐसी जान लेवा बिमारियां हो सकती है जिससे वो बहुत जादा वेट लिफ्ट करते हैं और अगर उनको यह कह दिया जाए कि आप एक दो साल के लिए वेट लिफ्ट ना करो तो क्या उनकी मसल उसी तरीके की रहेगी वो उतनी ही फूली रहेगी नहीं वो श्रिंक होती चली जाएगी और इसी तरीके से एस्ट्रोनोट्स की अगर दस किलो का भी वेट उटा रहे हो तो उसमें आपकी मसल यूज हो रही है लेकिन इस पेस में आसानी है वहाँ पर दस किलो का वेट भी आपके लिए एक उंगली से उठाने लायक हो जाता है तो आप खुद सोचिए कि आप अपने शरीर का वेट वहाँ पर नहीं उठ चारे बस आप फ्लोट कर रहे हो जिस वेज़े से आपकी मसल भी वहाँ पर श्रिंक होती चली जाएगी जो आइस नोट के साथ होता है इस पेस में अगर प्रॉपर एक्सराइज ना करें तो उनकी हड्डियों की डेंसिटी का साइज भी कम हो जाता है इसके लिए नासा ने सो के डंबल्स ले जाएं तो वह उतने जादा भारी नहीं होंगे जिसकी वज़े से वहाँ पर यह रिजिस्टन्स मशीन का इंतजाम किया गया है और यह जो ट्रेड मिला इसमें ग्रैवटी का एक्स्पिरियंस करवाने के लिए कंधो पर दो बैंड लगते हैं कमर पर दो हो जाती है जिसकी वज़े से उनको प्रिथ्वी पर आने के बाद भी जिम में थोड़ा वह वर्क आउट करना पड़ता है जिस वज़े से वह वापिस अपनी वह जो मसल लौस हुई है उसको रीगेन कर पाएं जो बोन की डेंसिटी कम हुई है उसको दुबारे से रीग्रो रीग्रो कर पाएं तो यह सारी चीज़े करनी पड़ती है इंटरनेशनल स्पेस से आने के बाद में इस पेस में जाने के बाद में कुछ आसो नहीं पाते क्योंकि हफते दो हफते तक उन्हें दिखाई देती है इस ट्रिक्स और फायरवक ऐसा क्यों होता है कुछ नहीं कहा वक्ति हो जाती हैं। इसपेस offense implemented में उसे आस्टिनट में किसी मोबाइल के गऄेटर की तरह काम करते हैं dove आप खड़े हो कब आप लोटे कंब बैठेहें बैठेहें कब करवट ले रहे वो काम करना बंद कर देते हैं जिससे कई एस्टेनोट को शुरुवाती दिनों में मोशन सिखनेस का भी सामना करना पड़ जाता है पिर्थवी पर ग्रैविटी की वज़े से हर चीज नीचे की तरफ पुश होती है लेकिन स्पेस में कोई ग्रैविटी नहीं जिस वज़े से जब एस्टेनोट एक्सपेंड होना चालू कर जाती है लेकिन कुछ महीनों बाद वह वापिस अपनी नॉर्मल हाइट पर पहुंच जाती है क्योंकि वह वापिस श्रिंक हो जाती है तो कुछ लोगों के लिए यह एक अच्छी बात रही होगी कि तीन परसेंट हाइट बढ़ जाती है लेकिन एस्टोनॉट स्पेस से जमीन पर आ जाता है तब भी उसकी बॉड़ी को काफी कुछ एड़ेस्ट करना पड़ता है क्योंकि काफी टाइम तक तो यासा ही लगता है कि हम अभी भी जीरो ग्रैविटी में है दिमाग घूम रहा होता है जिस बज़े से कई बार गिलास हवा मे छोड़ देते हैं जिससे वो टूट फूट हो जाती है लेकिन फिर भी कुछ टाइम बाद यह हो जाता है और उपर से शरीर जो इतना वीक हो जाता है उसके लिए एक्सराइज करनी पड़ती है कई सालों तक तब जाके वो दुबारा से रीगैन कर पाते हैं अपनी वह स्ट क्लाक कर दें तो बेल का इकन जरौब दमनवार वहро आपको पता भी हुसी तरह की वीडियो डाले है